हाई गाइस गुड़ीवनिंग कैसे हैं आप लोग आई होप सब बढ़िया हैं बढ़िया तरीके से पढ़ाई चल रही है मेरा नाम है विजीत जैस्वाल और यूट्यूब चैनल और वर्चुल क्रॉफ्स मैं विजीत जादा गया हुआ है आज आप लोग उसे रिक्वेस्ट है कि थोड़ा सा मेरे खराब गले को बैयर कर ले अविल्ट्राइम है बेस्ट की भई थोड़ा सा आप लोग को आवाज में ज्यादा तकलीफ नहों आवाज सुनने में प्रॉब्लम नहों ठीक है बट बोल नहीं हो रहा है जादा तो जादा लंबा ग्लास नहीं ले पाएंगे बट अल्ट्राय में बेस्ट कि भाई जितना अपन हो सकता है उतना कवर कर ले ठीक है चलो हम लोग अगर यहां पर आपको वैल्यूज दिये एम का और अनका सिंपल है यहां पर वैल्यूज फूट करो देखते जाओगे कि एक और प्शिन के साथ कि अगर तो देखो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा यह जाएगा अगर आप देखो तो यह कितना हो जाएगा एट अगर आप देखो यह तो सही है भाई दूसरा एक्वेशन अगर आप देखो यह क्या बोल रहा है M-N M-N मतलब क्या हो जाएगा 6-2P2 is equal to 30 यह आता है कि देखिए 6-2 is 4P2 is equal to 30 आता है कि नहीं आएगा भई 4 into 3 अगर आप देखो तो this is not equal to 30 तो यह option A तो रही है option A is not your answer ठीक है दूसरा अगर आप देखो option B option B में आपको क्या दिया है M is 7 and N is 1 तो एक्वेशन में लगाओ 7 plus 1P2 is equal to 56 8 into 7 56 सेम है ठीक है तूसरे इसमें लगाओ क्या दिया है 7 और 1 ना तो 7-1 P2 is equal to 30 तो यह कितना हो जाएगा 6 P2 हो जाएगा क्या यह 30 आता है यह 6 into 5 is equal to 30 option B सही बैठ रहा है आपका देखो यह आप ओरली भी कर सकते हो एक बार आपको यह समझ में आगे यहां पर कौन सा नंबर है यह आप और ली कर सकते हो यहां पर कौन सा नंबर आ रहा है यह आप और ली कर सकते हो ठीक है मुझे आपको बस बताने के लिए समझने के लिए यह थोड़ा सा लिखकर बताना पड़ता है अधावाइस these questions can be done नोरली तो आपका option है B आपका option कौन सा है B है आपका option ठीक है चलो next question अगर आप देखते हो तो same आपको value substitute करना है 5 PR is equals to 60 दिया है करते हो 3 देखो क्या हैगा 5 x 4 x 3 5 4 x 20 x 360 option A पहला सही answer है अगर आप option A consider करते हो तो 5P3 हो जाएगा यह क्या हो होगा 5P3 is equal to 60 5P3 को कैसे लिखते हैं 5 x 4 x 3 that is equal to what 60 समझ में है ठीके चलिए तो आपका option A is the right answer है यह ही सही answer है आपका एकदम next question अगर आप बढ़े तो next question कौन सा दिया है है आपको question number 13 क्या दिया हुआ है इफ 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 N1 प्लस N2 N1 प्लस N2 P2 is equal to 132 न 1 प्लस N1 P2 is 132 और N1 minus N2 P2 is 30 तो भाई N1 और N2 वाल्यू सें वाल्यूस पूट करेंगे सबसे पहले option A देखने का है option A में क्या दिया है N1 is equals to 6 और N2 कितना दिया है N2 दिया है 6 पराबर अब इसको आप करो पहले इसमें आप क्या हो गया है आप यह देखोगी कि भाई यह इसका equation हो जाएगा 6 प्लस 6 P2 is equals 2 यह कितना हो जाता है 12 P2 तो यह कितना हो जाएगा 12 P2 मतलब 12 into 11 मतलब कितना हो गया 132 हो गया कि समझ में अगर आप देखो 6 plus 6 P2 मतलब क्या है 12 P2 हो गया 12 P2 क्या हो गया 12 into 11 हो गया 12 into 11 कितना हो था 132 यह तो आ गया भाई साही दूसरा देखते है दूसरा equation अ आ एन 1-N2 ठीक है N1-N2 कितना हो गया तो आई नहीं सकता यार 0 हो जाएगा नहीं N1-N2 किया तो 0 हो जाएगा 6-6 किया यह तो option यह तो बैटी नहीं सकता ठीक है अब option B अगर आप देखोगे तो यह एन 1-2 है एन 1-10 है यह एन 2-2 है यह बाद में करते हैं एक बार C को ट्राइ करके देखते हैं अपन ठीक है एक्जाम में भी आपको यह करना है कि भाई लॉजिकली जो सही बैठता है वो पहले ट्राइ करके देखो जिसकी probability आपको ज़्यादा लगती है ठीक है चलो अब अगर आप देखें तो एन 1 आपको कितना दिया है एन 1 इस 9 और एन 2 इस 3 तो करो भाई आपका यह हो जाएगा 9 प्लस 3 P2 is equals to 12 P2 12 P2 हो गया 12 P2 मतलब क्या हो गया 12 into 11 मतलब 132 P2 132 हो गया दूसरा equation में दालो क्या है यह एन 1 माइनस इन 2 दूसरा क्या है 9 माइनस 3 P2 is equals to 30 9 माइनस 3 is 6 P2 is equals to 30 yes 6 into 5 अगर आप करोगे तो आपको मिलता है 30 तो यह भी सही बैटर है मतलब option C आपका सही है आपका कौन सो option सही है भाई option C ठीक है एक बार आप दोनों को note कर लो मैं एक बार side हो जाता हूँ दोनों को note कर लोगा इस आप लो पहले इसका screenshot ले लो यह नहीं 11 वाले का ठीक है I hope इसका screenshot ले लिया है इससे note कर लो आप लो ठीक है पर इसके बाद में यह तो एकदम ही चेलर था इसका कोई जरूरत नहीं है इससे भी note कर लो कुछ नहीं किया हम लोग ने बस value substitute किये कि यह है आप लोगों कर लिया आप लोगों ने अगे बढ़ते हैं निक्स्ट क्वेश्चन पे आप लोगों को question दिया है question number 14 question number 14 भाई साब गला बैठना बे मुसम्म गला बैठना बड़ा बोर हो जाता है यार अना बड़ा बोर हो जाता है अब अगर आप देखें तो सवाल देखो क्या भूल है the number of ways the number of ways the letters of the word computer can be rearranged ठीक है अब इसने क्या पोला है इसने सवाल यह पूछा है कि यह जो computer यह जो word है इसको आप कितने बार rearrange कर सकते हो इसके जो letters है अब इसमें कितने letters है इसमें अगर आप देखें तो एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ लेटर है यह आठ लेटर्स को आप कितने बार rearrange कर सकते हो इसमझ में आया क्या करना है इससे आसान कुछ हो सकता है क्या computer को अगर आप देखें तो यह क्या लिख सकते हैं आप computer computer में कितने letters है आठ है और कितने कितने टाइप से आप इसको rearrange कर सकते हैं एट का seven into six into five into four into three into two into one यह फो अरे यह हो जाता है four zero three two zero four zero three two zero यहां पर क्या बोला है आप देखो यह जो alphabet से simple भाशा में अगरा मैं आपको बता हूँ यह जो alphabet से आठ लेटर के जो alphabet से इसको कितने टाइप में आप arrange कर के रख सकते हो four zero three two zero बट यहां पर यह आरेंज करने की बात किया है कि नहीं उसने बुला रियारेंज रियारेंज का मतलब क्या है अरे एक simple सा logic है यह 40,320 में से एक arrangement तो यहां भी लिखा है एक arrangement तो यहां पर भी answer four zero three one nine will be your answer four zero three one nine कैसे आया यह देखो अब यह जो है यह computer को आप कैसे लिख सकते हो यह word दिया है इसको और कितने टाइप से आप लिख सकते हो इसको और कितने टाइप से आप लिख सकते हो वो बोला है दिए कितने टाइप से आप लिख सकते हो और वो पूचा है तो आप देखोगे अब इसको और कैसे लिख सकते हो R.E.T.U.P.M.O.C. यह एक तरीका हो गया और और भी बहुत सारे तरीके ऐसे कितने तरीके है इसके अलावा भाई साब 45319 तरीक है आपने क्या किया पहले यह फाइंड आउट किया कि यह कितने टाइप से लिखा जा सकता है अब हमें एक टाइप तो दिया हुआ है तो आप क्या कर दी माइनस वन कर दी है यहाँ पे तो आपको आंसर मिल गया 40319 एक बर स्क्रीन्चौट ले लो भाई जल्दी से आगे बढ़ते हैं हम लोग next question के ओर पे question number 15 देखते हैं भी ठीक है जालो question number 15 पेश किया जाए भाई question number 15 को पेश किया जाए चले उब लाया question the number of arrangements the number of arrangements of the letters in the word failure so that the vowels are always coming together एक साथ इसमें पिसमें से कितने होंगे कौन-कौन से वोवल्स है देखो फेलियर में यह आई, यू, ए यह आपके वोवल्स हो गए ठीक है बाकी के कितने हैं किसे की सब्सक्राइब कि यह आपके क्या हो गए है अंट्रेंट इस यह दोनों मिला कि आपके आलफबेट बनाते हैं 26 ऐसे ऐई आई ओ यू यू यह पांच वोवल्स हैं बाकी के सारे जो आलफबेट से वह थे ठीक है तो अगर आप देखें अगर आप इसको गूप कर दोगे तो बीटा यह कितना हो गया एक दो तीन चार ना चार वोवल्स हो गया इसमें कितने चार वोवल्स यहां पर दिये औ इदे अगर आप देखो इनको आप एक मानों कि चार वोवल्स बूला और इस सारे वौवल्स एक साथ आने चाहिए इसलिए को एक मानों और यहां पर यह जो नौस यह हो गया दो यह हो गया तीन यह चार एक सबको 1 और वूर्व तो यह चार का फैक्टर पहले तो यह चार का पहले तो यह चार का factor into total यह 4 हो रहे हैं 1,2,3,4 यह 4 का factor ठीक है factorial भाई यह हो जाएगा 4 into 3 into 2 into 1 into 4 into 3 into 2 into 1 simple सी बात है यह कितना हो जाएगा 576 कितना हो गई है 576 आएगा इस खान सर चेक कर लो भाई 576 24 into 24 अगर आप करोगे 576 answer आता है option A will be your answer कैसे किया एक बार और बता देता हो देखो इसने क्या किया है basically failure में आपको vowels एक साथ लाने हैं तो कितने बार होगा वो पूछा है तो भाई वोवल्स कितने दिये हैं 4 ना अब इनका किस ये चारों को कितने टाइम कैसे अरेंज कर पाऊगे आप तो सिंपल सी बात है इसका फैक्टोरिल निकाल लोगे ठीके ये 4 का फैक्टोरिल हो गया अच्छा बट फेलियर ये वर्ड में कितने बार हैंगे तो इसको आप एक कंसिडर करो आपका आंसर क्याता है और फैक्टोरिल इसका स्रीशॉट ले लीजे लोगे आगे नेक्स्ट वेश्टन पर बढ़ते हैं नेक्स्ट वेश्टन क्या बोले है प्वेशन नमबर 16 को पेश किया जाए भाई, प्वेशन नमबर 16 हाजर हो, या आवाज हो गई है, मैं तो बोलू भाई, ये ऐसे बाल तुम्हें गला किसी का ना बेट है, बड़ा बोर हो गया, या रे ऐसे गला नहीं बैटना चाहिए, प्वेशन नमबर 15 हो गया है, हम दस पेपर्स हैं, दस, are arranged in such a way, कुछ इस तरीके से arrange किये गए है, that the best and worst papers never come together, दस पेपर्स हैं, कितने पेपर्स हैं, दस पेपर्स हैं, उसमें से जो best पेपर है, और जो worst पेपर है, वो कभी भी साथ में नहीं आएंगे, अब एक चीज़ ध्यान रोगो, simple English है, बेस्ट एक एक ही रहेगा, worst एक ही रहेगा, best एक ही रहेगा और worst एक ही रहेगा, कोई tie two नहीं हो चल रहेगा, इसमें कुछ भी, right, तो अगर आप इसको देखेंगे, कितने पेपर्स की बात किया है, इसने, इसने बात किया है, 10 पेपर्स, 10 पेपर्स, एक, दो, तीन, चार, पाँच, साथ, आठ, नौ, दस, ठीक है, कितने पेपर्स हो गए, 10, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10 पेपर्स, right, अच्छा आप ये 10 पेपर्स हैं, इसको आप कैसे अरेंज कर सकते हो, कैसे आप इसको अरेंज कर सकते हो, टोटल, अरेंजमेंट्स, कितने कर सकते हो, इसके, टोटल अरेंजमेंट्स, कितने कर सकते हो, भाई, 10 का फैक्टर, कैसे करोगे, 10 का फैक्टर, टोटल अरेंजमेंट्स, कैसे करोगे, 10 के पेपर्स, 10 का फैक्टर, सिंपल सी बात है, 10 पेपर्स को, 10 तरीके से, कितने बार, कैसे रख सकते है, कैसे आर कोई ना कोई तो बेस्ट पेपर होगा अब उसने यह बोला है कि भाई जो बेस्ट पेपर है और जो वर्स्ट पेपर है कि वह साथ में नहीं आना चाहिए तो जाहिर सी बात है भाई हम क्या कर सकते हैं हम ये दो पेपर्स को साथ में एक सेड बना सकते हैं और बाकी के पेपर्स का एक सेड बना सकते हैं मतलब मैं क्या कर सकता हूँ मैं इसको इसके साथ में रख सकता हूँ ठीक है इसको इसके साथ में रख देंगे ये जादा बहतर हो जाएगा त流 जाएगा त्री यह जाएगा फूर तो आप क्या बहुति कि भाई यह जो बैस्ट स्वर है यह हमेशा साथ में इसलिए ऑप जो पे हैए उनकर अगर अलग कर दोगे बाकी के बेपर में से आपको क्या मिल जाएगा जो papers साथ में नहीं है वो मिल जाएगे तो simple सी बात है आप क्या कर दोगे यहाँ पे इसको आप कर दोगे एक यह दो यह तीन यह चार यह पाँच साथ आठ नौ यह total कितने हो गए नौ हो गए plus यह यहाँ पे एक और दो अब अगर आप देखोगी इसे तो कैसे लिख सकते हैं यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो papers coming together कितने रहेंगे भाई papers जो साथ में आ रहे हैं papers जो साथ में आ रहे हैं वो कितने हैं यह और फिर उसके बाद में यह ठीक है कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 9 factorial into 2 factorial यह वो papers जो कि साथ में आ रहे हैं यह हो गया दूसरी बात यह हो गई पहली बात यह हो गई दूसरी बात अब आप क्या करोगे total आपके जो arrangements है total arrangements है अगर आप यह चीज निकाल देते हो तो आपको क्या मिल जाएगा you will get कि भाई साब कितने papers जो है कितने papers जो है वो अलग-अलग कितने ऐसे arrangements हैं जिसमें best or worst नहीं आएगा यह आपको मिल जाएगा आपको क्या करना रहेगा total arrangements से यह हटाना पड़ेगा जो papers साथ में आ रहे है तो टू पेपर्स तू पेपर्स विच नेवर ने वर तोगेदर इसको कैसे लिखेंगया इसको अब लिखेंगये 10 factorial minus 2 factorial 9 factorial ठीक है पूरे में से आप यहाँ डा दोगे 10 factorial को आप कैसे लिख सकते हो 10 factorial को आप लिख सकते हो 10 into 9 factorial minus 2 factorial into 9 factorial ठीक है अब इसी को आप कैसे लिख सकते हो और इसमें से अगर आपने 9 factorial बाहर निकाला तो आपके पास में क्या बचा आपके पास में बचा 9 factorial common लिया तो 10 minus 2 ठीक है अब 10 minus 2 अगर आप लेते हो तो आपके पास में क्या बचा 9 factorial into 8 यहन्य आप इसको लिख सकते है और 8 into 9 factorial 8 into 9 factorial इस तरीके से भी लिख सकते है ठीक है क्या किया यह question में आपको total papers कितने 10 papers दी है उसमें से यह बोला है कि भाई जो best है और जो worst है वो कभी भी साथ में आएंगे ठीक है तो यहार साथ में आने वाले जो अलग करना है वो कौन से अलग करने वाला paper कौन से best or worst उनको अलग वाला एक बना दो और बाकी अलग हो जाएंगे तो total में से अगर जो साथ में नहीं आने वाले पेपर्स हैं उनको अगर आपने सिर्फ अलग कर दिया तो जो पेपर्स साथ में रहेंगे वो आ जाएगा वो मिल जाएगा आपको आंसर क्या है एट एट इंटू नाइन फैक्टोरियल ऑप्शन सी और आंसर ऑप्शन सी आपका आंसर है ठीक है इसका स्क्रींचॉट ले ल करिका है फॉर्मीला है बिस्क्ली क्या है आप चाहते तो ऐसे भी सॉल्फ कर सकते हैं उमले के लिए आप नोट डाउन कर लो तू पर्तिकिलर अ तो बतिकिलर वाल्यूस ऑगज बात और अधि निवर कम तो गेजर एक निवर कम टूगेदर इसका फॉर्मिला क्या है इसका फॉर्मिला है इसका फॉर्मिला है n minus 2 फैक्तरल आफ n minus 1 ठीक है n minus 2 into फैक्तरल आफ n minus 1 तो यहाँ पर लगाओ भाई 10 के तरह है, n है आपका 10 तो 10-2 into factorial of 10-1 8 into factorial of 9 यह भी आप कर सकते हो ठीक है आपको जैसे करना है आप ऐसे कर सकते हो आप चाहे तो यह formula चाहा होता है यार यह समझ के किया नहीं यहाँ पर आपको कोई formula अगरी की जरूरत नहीं है यह logic से किया आपन लोग ने कोई formula की जरूरत है ही नहीं आप अगर आपको यह जमता है तो आप यह करो, अगर आपको यह नहीं जम रहा है तो आप formula याद रखो, कोई दिक्कत नहीं दोनों at your service है यह formula याद रखो, फिर वो दो particular values जो कि हम कभी भी साथ में नहीं आती है, उसका formula है n-2 into factor of n-1 अगर यह याद रहता तो बहुत अच्छी बात है आप ऐसे करो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है नेक्स्ट कॉश्चन दिखते हैं question number 17 question number 17 अगर आप देखोगे, एक सकेंड question number 17 क्या बोला है n-articles are arranged in such a way that two particular articles two particular articles never come together यहाँ पर उसने article बोला, उपर में paper बोला है तो यह आपका homework है 17 त्वाला is your homework question number 17 आपका homework है now 18 के अगर आप बात करें तो 18 देख लेते हैं क्या बोला है if 12 school teams are participating in a quiz contest if 12 school teams are participating in a quiz contest then the number of ways the first, second and third position may be one ऐसे कितने number of ways है जिसमें first, second and third position आप जीच सकते हो ठीक है चलो 18 त्वाला करते हैं कितनी स्कूल टीम्स बुला है 12 स्कूल टीम्स कितनी हैं 12 12 12 कितने प्लेसे बुला है उसने पहले तीन प्लेसे बुला है ना सब्रेसे बुड़ा है जिसमें जाएं 12 मुझें एक बात बताओ ही कि जांना बारा की बारा टीम्स एलिजेयाभल रहेगी फूर्स सिश्वजियं पे आने के लिए तब मुझे एक बात बता plagio इस सेकेंड पोजिशन पे आने Protection त्रेइम तेές फिय टिम और टीम से third पर third number पर कितनी team, जो की आ सकती है, तो, Sir, third पर न, 10 teams है, जो की आ सकती है, 10 में से कोई भी एक आईगी, पर 10 eligible है, 10 क्या है, 10 eligible है, उसने क्या बोला है, उसने बोला कि भई, ऐसे कितनी teams हैं, थे कितने ऐसे arrangement बन सकते हैं, तो, arrangement की जब बात किया तो 12 x 11 x 10 कर देना, कितना आए गई है, 12 x 11 x 1320, कितना आए गई है, 1320, ये एक तरीका हो गया, इसको solve करने का, या तो फिर दूसरा तरीका क्या है, और ये इसने बोला है, तीन जगा पर, कितनी जगा, तीन जगा पर, बड़ टोटल कितनी टीम है, 12 टीम है, तो इसको कैसा लिख सकते हैं, 12P3, इस तरीके से भी लिख सकते हैं, 12P3 क्या हो जाएगा, जो जाएगा, 12 x 11 x 10, सेम चीज आएगे, ठीक है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, और logic से भी आप solve कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है, यार हर बार जाता है कि आप बुक से ही जाओ, आप एक बार कभी logic भी देख सकते हो, यह भी देख सकते हो कि कैसे जाता है, समझ गया ना concept को, तो मजा आती है solve करने में, ठीक है, नोट डाउन कर लो यार इसको, 18 वाला ही है, this is 18th question, ठीक है, मैं हट जाता हू, हाँ, फट फट इसको है, क्या next question, question number 19, ठीक है, question number 19, क्या बोला है, the sum of 4 digits, the sum of all 4 digit numbers, containing the digits 2, 4, 6 and 8, ऐसा 4 digit का number, जिसमें ही 4 digits आते हैं, उनका 4 का क्या, आपको sum बताना है, total बताना है, without repetition, मतलब ऐसे कितने numbers बनेंगे, ये 4 digits को use करके, और वो जितने numbers बनेंगे, उनका total, एक चीज़ तो बहुत clear है, ये 4 digits को मिला कर कितने number बनेंगे, सर 24 number बनेंगे, ये तो हमको पता है, बट ये 24 numbers, 24 कैसे आया, अरे यार, 1, 2, 3, 4, 4 numbers, ये 4 का कितना combination बनेगा, वाई साब, यहाँ पर आप देखो, तो इसका 24 का बनेगा, ये 24 numbers का आप यहाँ पर बात आती है, कि 24 numbers का वो total पूछ रहा है, कितना रहेगा, वो हमें बताना है, ठीक है, कोई cut in बात नहीं है, यार, number क्या बोलता है, उसने, 2468, अब आप एक चीज़ समझने की कोशिश करो, एक चीज़ आप समझने की कोशिश करो, question number 19, number कौन सा बोला है, 2468, अब आप क्या बोलोगे, how many ways, how many ways, can you make four digits, number, कैसे कर सकते हो, by simple सी बात है, four का factor, which is equals to 24, अभी जो मैंने उपर बताया आपको, यह पहली बात हो गई, अब आप एक चीज़ समझने कोशिश करो, अगर हम लोग यह पहले दो number लेते हैं, example के तौर पर, समझा रहा हूँ एक concept, two और four अगर मिलेता हो, इसको और कैसे units और 10s दोनों की जगह का total जो हो क्या आएगा, six आएगा, ठीक है, यह याद है ना, आपको, units, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakhs, ten lakhs, so on, यह तरीका है, अब यहाँ पे देखो, इसका total कितना रहा है, six आ रहा है, इसका total कितना रहा है, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, और यहाँ पे आप इसको सकते हो, कि भाई, यह जो total आ रहा है, six into ten, six into one, units में, मतलब six into one, plus six into ten, six into one is six, plus six into ten is 60, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, 66, यह समझ में आया, कैसे आया, explanation दिया, अब next अगर मैं आपको बता हूँ, हम लोग तीन numbers लेते हैं, हाँ, two, four, six, अब यह कैसे लिखा हुआ है, यह है units, यह है tens, यह है hundreds, हाँ, two, four, और six, इसको आप, देखो, तीन number है, तीन number है, तो जाहिर सी बात है, आप इसको कितने, कितने types में आप arrange कर पाऊगे, छे type में arrange कर पाऊगे, two, four, और six को, कैसे arrange कर पाऊगे आप two, four, six रहेगा, फिर two, six, और four रहेगा, फिर four, two, six रहेगा, फिर four, six, two रहेगा, फिर six, two, four रहेगा, और six, four, two रहेगा, यह ही छे तरीके है, इसको arrange करने के, अब अगर आप देखो एक चीज गौर करना यहां पे यूनिट स्प्रेस यह है यह समझा रहा हूँ पहले आप समझ लो फिर उसके राद में यह कंसेप्ट प्लियर हो गया ना तो सॉल्फ करना ने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी एक इहां पर आइक चीज देखो एक यूनिट स्में डू कितने बार सरा खो कि एक मूपनेटा हो कि यूनित्स में 2 आ रहा है यह दो बार चीज सोगहुंगा कि 10 गर आप पूरे का टोटल निकालोगे तो कितना होगा इसका पूरे का टोटल आता है 2664 264 आता है बट अगर आप सिर्फ और सिर्फ यह इसके नंबर का टोटल निकाल होगे सिर्फ और सिर्फ यह इन चैनल होगे तो ये कितना हैता यह आएगा 24 अब 24eử इन्टु यूनीद्स है तो यह कितना रहा है 2424 एंटु 10 तो यह कितना है Конечно 1974 उन्ट को İot-ulators 164 आएगा है यह एक चीज जो आपको ध्यान देनी है किया ध्यान देना है सबसे पहले अगर आप देखे तो 4 alphabets 4 letters 4 numbers में से आप कितने ऐसे तरीके निकान सकते हो 24 तरीके से यह 4 numbers को लिखा जा सकते हैं, 24 तरीके से अब आपको सवाल में ये पूछा है कि ये 24 तरीके के जो numbers लिखे जाएंगे ना, उनका total बताओ देखो यार, 2 digits हैं तो हम लिख के देख सकते हैं 3 digits है तो भी लिख के देख सकते हैं अब यार, 4 digits है तो आप exam में वाइसे 4 digits लिखोगे क्या, कितने ऐसे papers भर हो रहे हैं, नहीं, not possible तो 4 digits के लिए आप क्या करोगे इसके लिए formula है सबसे पहले देखो, number of times every digit appears हाराय ह chaos तेफिए k भाईि तो बारे में हमत्यादा देख लिया यहां पर देखा ना, units में हर एक number कितने बार आ रहे हैं two बारे हैं तेने बारे हैं और हांडिस में कितने बारा रहे हैं और हंड्रज परारारा हैं यह दो दो बार तो आ रहे हैं इसका एक formula भी है इसका क्या है एक formula भी है यह पता करने का formula है क्या formula है number of numbers divided by number of digits कितने number थे इसके पहले वाले कितने number थे भाई तीन का factorial यह नमबर थे यह नमबर स्थे तीनका फैक्टॉरल कितने number of digits थे 3 ते मतलब 6 by 3 मतलब कितना हो गया दो यही चीज हमने ओपर निकाली यही चीज हमने ऊपर देखी आखो देखा देखा यह उपर जो देख रहा ना पूर्मुले से भी वही आ रहे है अब यह आपने कर लिया तो अब इसके लिए आपको क्या इसके बाद आपको कह गरना है ध्यान से सुनना सम्टोटल ओफ यूनित्स प्लेस हम लोग ने किया ना सम्टोटल ऑफ उनिट्स प्लेस यह 24 वाला फंडा इसको हम कैसा लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं क्या 6 प्लस 4 ना रहे हैं 646242 यह आ गया इसको अगर आप इसको अगर आप इसको अगर आप कॉमन निकालोगे तो क्या निकलेगा यह कैसे आएगा इसको आप लिख सकते हूंँ उना 6 इंटू 2 प्लस 4 इंटू 2 प्लस 2 इंटू 2 सर कैसे कि आप नहीं अरे छे दो बार है न यह एक तो six into two कर लिया चार दो बार है तो four into two कर लिया दो दो बार है तो two into two कर लिया बात तो ही की है अब इसमें से आप क्या common निकालो आप two common निकालो और six four two यह यह मैंने क्यूं बताया आपको एक चीज यह ध्यान रखो यह इसलिए बताया विकॉज यह six four two जो है यह वही नंबर है जिनको हम लोगों ने लिया यह देखो two four six इसको अगर आप लोगों ने two से multiply किया भाई आपको answer मिल रहा है इसको आपको क्या मिल रहा है answer मिल रहा है next अगर मैं आप लोगों कोई correct step बताऊं आगे का step 24 alphabets का अगर आपको देखना है तो कैसे करोगे इतना नोट कर लो फर आपको सारी चीज़े clear होगी इतना नोट कर लो आप लोग सारी चीज़े clear हो जाएगी आपको अभी बता रहो पहले इतना नोट कर लो सारी चीज़े clear करके देता हूँ ठीक है अब सुनिए हम लोगों ने क्या देखा हम लोग सिर्फ सवाल को समझ रहे हैं मैं concept समझाने कोशिश कर रहा हूँ यहां पर actually वो यह है कि भाई अगर आप दो डिजिट लेते हो तो डो डिजिट में − अब कितने आपके तरीके से आप लख सकते हो लिखकर बता सकते हो अगर आप पूछा गया तो एक बार का बता सकते हो so हो टोटल क्या है वह भी बता सकते हो जब चार बेजट की बात करते हैं तो मुश्किल जाती है थोड़ी सी आचा इसी चीज का मैंने फॉर्मिला भी बता दिया यहापे जो हम लोग ने भी सेम है बस हाँ यूनिट्स प्लेस में ऐसा है तो टोटल सेम आता है इसको हम लोगने फॉर्मिले के तरीके से भी देख लिया अना सबसे पहले हम लोग तो आपको यह समझ में आ जाएं वह नंबर कितने बार रिपीट हो रहा है उसके भाद में हमने क्या देखा कि भाई सम टोटल ऑफ या यूनिट्स प्लेस यूनिट्स का प्लेस है उसका समदूटल कितना रहेगा वह भी हमने निकाल लिया अब अगर आप देखते हैं प्रक्राइब आपको दिया गया है वो नंबर कौन सा है वो नंबर है चार डिजीट का टू-4-6-8 ता डिजीट का नंबर दिया है 246 और 8 अब इसने बोला है कि इसके कितने combinations बनेंगे भाई इसके कितने arrangements बनेंगे arrangements कितने बनेंगे इसके arrangements बनेंगे 24 ये तो हमें पता है arrangements कितने बनेंगे 24 arrangements बनेंगे अब दूसरा इसने क्या बोला कितने numbers है number of numbers divided by number of digits कितने numbers बनेंगे 24 कितने digits है 4 तो कितने बार repeat होगा unit 10s और 100s के place में हर एक number जो वो कितने बार repeat होगा वो 6 बार repeat होगा unit 10s और 100 के place में जो हम लोग नहीं हाँ उपर देखा ना कितने बार repeat हो रहा है ये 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 वैसे ही जब 24 इसका बनाओगे ना मतलब चार डिजिट्स का बनाओंगे 24 कॉमिनेशन तो उसमें 6 कितने बार आएगा 6 बार आएगा 2 कितने बार आएगा 6 बार आएगा हर एक नमबर जो वो 6 बार आएगा ठीक है यह आ गया फिर यह आपका actual solution इसके पहले आपको इसका background बता रहा था यह actual solution इसके बार आएगा पर इसके बार में आपको क्या देखना है आपको यह देखना है कि टोटल of units place टोटल of units place अगर आप निकालो तो क्या रहेगा बई कितने नमबरs हैं 2 plus 4 plus 6 plus 8 कितने बार रिपीट हो रहे हैं 6 बार हो रहे हैं तो कितना हैगा 2 plus 4 plus 6 2 plus 3 2 plus 4 plus 6 plus 8 into कितने बार रहे बार 120 कितना आएगा भाई units place का टोटल कितना आएगा 120 simple है अब 120 into 1 कितना आएगा 120 आएगा 120 into 10s का प्लेस 1 2 0 0 120 into 100s का प्लेस 1 2 1 2 3 3 0 यह समझ में आएगा इसके अब में आता है 120 into 1000s का प्लेस 1 2 1 2 3 4 लगाओ इसका टोटल 120 प्लस 1200 प्लस प्लस एक बीस इस का अंसर आता है 1 3 3 2 0 कितने बार आता है भाई क्या टोटल रहे गा जो पूरे नंबर आएगे 24 नंबर जो आपके निकलेंगे ना आपके 24 अरेंजमेंट्स आएंगे यह चार नंबर्स को आप 24 तरीके से रिप प्रिजेंट कर सकते हो बरेक नंबर जो है यह हर एक नंबर यूनिट्स प्लस में कितने बार रिपीट होगा चेवार बर इक नंबर यूर्ट्स फ्लस कितना रहेका इन सबका टोटल इंटू अब आपको वो टोटल निकल गया तो उसको आप यूनिट सेंट संडेट थाउजन के प्लेस में पूट करो और टोटल निकाल लो इस विल बी और आंसर 13320 देखो भई 13320 है क्या 133 133 133 option D is your answer question number 19 हो गया question number 20 देखते हैं guys the number of four digit numbers greater than 5000 greater than कितना बोला है 5000 बोला है can be formed out of the digits 3, 4, 5, 6 and 7 no digits repeated कितने number बनेंगे 5000 से ज्यादा के question number 19 हो गया 20 देख रहे question number 20 3, 4, 5, 6, 7 यह जो numbers है इनसे आपको एक number बनाना है that is greater than 5000 पांच हजार से बढ़ा है तो जाहिर सी बात है वो number जो वो तीन और चार से तो शुरू नहीं हो सकता वो शुरू किस से होगा पांच हजार छी हजार सात हजार ऐसा कुछ number रहा हो वो number क्या रह सकता है 5000 6000 यह 7000 कितने digit का number बोला उसने उसने बोला है चार digit का number right कितने digit का बोला एक पर देख लेते हैं 4 digit number बोला है ना चार digit का अगर number बोला है तो शुरूआत में तो आ गया चार यहां पर यह 5 आ गया तो और तीन digit लगेंगे यहां पर 6 आ गया तो यहां पर भी और तीन digit लगेंगे यहां पर 7 आ गया तो यह भी और तीन बीजिट लगी है समिध्या है यहां पे अगर आप देखते हो भाई 500 से बढ़े मतलब यहां पे तीन डिजिट लगेंगी ना तो इसको आप कैसे लिख सकते क्या 4 4P3 4P3 लिख सकते हो आप यहाँ पर भी सेम है यहाँ पर भी क्या रहेगा 4P3 रहेगा यहाँ पर भी 4P3 रहेगा यह सारा टोटल क्या रहेगा इसका 4P3 अच्छा आपको कितने नमबस बन सकते हैं तो यह 4 करो इंटू 3 करो यह चारों का इंटू 3 करो तो क्या हो जाएगा 3 इंटू 4P3 हो जाएगा इसका टूटल कितना आता है 3 इंटू 4 इंटू 3 इंटू 2 72 72 इस दी आंसर कितने ऐसे नमबस बनेंगे भाई जो की 5000 से जाधा रहेंगे 72 विल बी और आंसर देखो भाई 72 दी आए के हाँ पर है option A is your answer option A is your question number 21 देखते हैं चोर डिजिट्स नमबर to be formed भाई अब यहां पर 0 दिया है 01234 अब इसके लिए एक फॉर्मिला है यह important है थोड़ा सा अलग है इसका एक फॉर्मिला जो मैं आप लोग को बता देता हूं आप लोग कहा सान जाएगा एक सेकेंड आप हां जी, question देख लिए एक बार, question number 21 क्या बोल रहा है 4-digit numbers to be formed out of the figures 01234 नो डिजिट रपीट इस आप यहां पर कर लो solution, note यह आपके लिए note है when you have जीरो, ठीक है और साथ में यह लिखा रहा, no digits repeated, ठीक है जब आपके पास में 0 दिया है और आपको बोला कितने digits फॉर्म कर सकते हो, कितने numbers फॉर्म कर सकते हो, 4 digits के कितने भी डिजिट के और अगर आपके पास में 0 दिया है और यह दिया no digits repeated इसका एक formula है इसका क्या है एक फॉर्मिला है एन पी आर माइनस एन माइनस पी आर माइनस वन यह आपका फॉर्मिला है लगाओ भई इन कितना है कितने digits का है एक दो तीन चार पांच कितने बनाने है आपको आपका चार बनाने है ठीक है तो देखो यह क्या बनेगा यह बन जाएगा 5P4-5-1-P4-1 यह हो जाएगा इसको और सिंप्लिपाई करो यह क्या हो जाएगा 5 into 4 into 3 into 2 minus 4 into 3 into 2 ठीक है अगर आप इसको solve करेंगे तो क्या होगा 4 into 3 into 2 होगा तो इसके आगे और क्या हो जाएगा ही हो जाएगा 120-24 which will be equal to 96 समझ में आया कुछ नहीं इसको formula के साब से करना है एक बाद formula glance कर लें और थोड़ा सा याद कर लें formula बहुत आसानी से हो जाएगा ठीक है question number 21 पटाक से glance कीजे प्लीज I hope आपने इसको देख लिया है, glance कर लिया है next आगे बढ़ते है question number 21 हो गया question number 22 is your homework because as the same हम लोग ने computer किया है question number 22 आपका homework है ये भी आपका homework है question number 22, 23 आपका homework है इसी type of questions हम लोग ने किया है right guys I hope आपको आथ समझ में है sorry for the voice आवाज थोड़ा सा गला बैठा हुआ है I hope जल्दी ठीक हो जाएगा इसलिए वो LR भी नहीं आपाए है LR जैसे गला थोड़ा ठीक हो जाता है एक दूद दिन में हम लोग LR भी शुरू कर लें ठीक है I'll see you guys very soon आगे के आपके questions के साथ में और नहीं नहीं concepts के साथ में ठीक है Till then take care of yourself and your family Just remember to be kind and spread love in this world and love your parents Thank you Bye-bye